नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिर परिचे दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहुत ही महत्वपून जानकारी को ले करके जिहां भारत में एक कहावत बहुत ही प्रचलित है एक अनार सो बिमार अर्थात अनार एक ऐसी महा और शदी है जो अनेको बिमा बहुत अच्छा श्रोत है इसमें लोहा, मैगनीशियम, फासफोरस, पोटैशियम, फोलेट, मैगनीज, सेलेनियम, जिंक जैसे और भी अन्य पोशक्तत्व नहीं थैं यह फल उमेगा सिक्स फैटी एसिड का भी एक अच्छा श्रोत है अनार का फल ही नहीं अपीतू इसका हर एक अंश शरीर के स्वास्थ के लिए लाफदायक है अनार के पेंड की जड़ें, पत्तियां, छिलका, बीज, इत्यादी सभी और शद्य प्रयोजनों के लिए उप्योग की जाती है यह पाचन शक्ति को बहतर करता है, विर्य गठन को बढ़ाता है, स्मृति को सक्रिय करता हवा, पित, कफ की वज़ह से शरीर में हुए असंतुलन को ठीक कर देता है, हिमोगलोबीन के गठन को बहतर बनाता है और एक बहुत अच्छा रक्त शोधक है, तो आईए हम इस चमतकारी फल के चमतकारी गुणों के बारे में आज जानते हैं, अनार लाता है तवचा पर च अक्सिडेंट का एक प्रचूर श्रोध है, जो बढ़ती उम्र की तवचा को पोशित कर जुर्यों को तवचा की सुन्दर्ता को कम करने से रोकता है, इसमें और भी अन्य पोशक तत्व होते हैं, जो उम्र बढ़ने की प्रक्रिया को धीमा करने में सहायक हैं, प्रती दिन एक अनार अपने आहार में शामिल करना चाहिए आपको, एतनो फार्मा कोलोजी के जर्नल में प्रकाशित एक अध्यान के अनुसार, अनार कोलेजन संशलेशन को बढ़ावा और मेटलो प्राटेनेंस वन के उत्पादन को रोक कर तवचा को जवान बनाए रखता है, इसके स समग्र मोखिक स्वास्थे में सुधार लाकर उसे तरुताजा कर देते हैं, अनार में मौजूद तत्व, दंत पटिका यानि कि पलाक के खिलाप संरक्षन प्रदान करने में सक्षम होते हैं, पटिका गठन को कम करके यह दंत शय, पायरिया, मसूडे की सूजन और कृत्रिम दांतो, स्टोमेटीटीस जैसी दंत समस्याओं के जोखिम को कम कर देते हैं, जीवन के प्राचीन विज्ञान में प्रकाशित एक 2011 के अध्यायन की रिपोर्ट में पाया गया कि अनार के रस से कुला करना पटिका गठन को 32 प्रतिशत तक कम कर सकता है, अनार के फायदे हिरि के स्वास्त के लिए अत्यंत सिहत मंद होता है, यह रक्त धमनियों को पोशित कर रक्त प्रवाह में सुधार लाता है, इटली में नेपल्स विश्व विद्याले में किये गए एक 2005 के अध्यायन के अनुसार, अनार का रस धमनियों के सक्त होने के उपचार एवं उससे बच चाओ में मदद करता है, इसके अलावा ब्रिटिश के पोशन जर्नल में प्रकाशित एक 2010 के अध्यान में पाया गया है कि 800 मिली ग्राम अनार के बीज का तेल ट्राइंगिली स्राइड को कम करता है और उच्छ घनतव वाले लिप्रो प्रोटीन यानि कि HDL अनुपात में सु लाव दायक होते हैं, जिहां अनार उच्छ रक्त चाप के रोगियों के लिए भी बहुत लाव दायक होता है, यह एक अच्छा एंटि ऑक्सिडेंट है और विटामिन C एवं नाइट्रिक एसिड का एक अच्छा शुरोत है, इसके पोशिक गून रक्त प्रवाह को नियमित करने एवं रक्त धमनियों को पोशित करने के लिए जाने जाते हैं, यह दिल के दोरे के होने की संभावना को भी बहुत हद तक कम कर देता है, कम्प्लिमेंटरी थेरेपिज इन क्लीनिकल प्रेक्टिसेज में प्रकाशित एक 2011 के अध्यान का कहना है कि अनार का रस शिष्ट चाप के अस्तर को देखते रहें, विशेश रूप से तब जब आप अनार का सेवन बलर प्रेशर की दवाईयों के साथ कर रहे हूं, तब अनार के स्वास्ते लाभों में से एक महत्वपूर्ण लाभ है कि यह जोडों के दर्द के लिए फायदे मंद होता है, जी हाँ, अन अनार के बीजों का सेवन दैनिक नियमित रूप से करें, यह इंटियोक्सिदेंट एवं सूजन को कम करने वाले गुहों से युक्त है, और जोडों में अकड एवं सूजन को कम करने में सक्षम है, दोहजार पांच में पोशन जर्नल में प्रकाशित एका ध्यान के अनुसा अनार में ऐसे तत्व समाविष्ट हैं, जो जोडों को शति पहुंचने से रोकते हैं, जोडों के दर्द से रहत पाने के लिए आप रोजाना एक ग्लास अनार का जूस पिएं, लेकिन यदि आप कोई दवाई ले रहे हैं, तो एक बार डॉक्टर से परामर्ष जरूर कर ल अनार का सेवन करने से असमरन शक्ति को तो बढ़ावा मिलता ही है, परन्तु साथी में यह अलजाइमर यानि कि भूलने की बिमारी जैसे दिमाग से समबंधित विकारों को भी हराने की शमता रखता है, 2013 में हुए एक शोध में पाया गया कि अनार दिमाग की क्रियाओं में सुधार लाता है और उम्र समबंधित दिमाग की समस्याओं को भी ठीक करता है, अनार के जूस के फायदे एनिमिया के लक्षनों से लड़ने के लिए भी बेहदलावकारी होते हैं, अनार एनिमिया से पीडित रोग्यों के लिए एक संजीवनी बूटी के समान है, यह शरीर में लोह की कमी को पूरा कर रेड बलड सेल्स की संख्या को भी बढ़ाता है, यह रक्त में हिमोगलोबीन की मातरा में बढ़ोतरी कर उसके प्रवाह में भी सुधार लाता है, इसके अलावा यह विटामिन C से भी भरपूर होता है, जो लोह के अवशोषन में सहायता करता है इस फिर्ड में हुए शोधों के अनुसार अनार एनीमिया के लिए एक बहुत ही सक्षम डाइटरी सप्लिमेंट है और एनीमिया के लक्षनों से लड़ने में शरीर को पूरा सहयोग देता है, एनीमिया को मात देने के लिए रोजाना अपने सुभा के नाश्टे के साथ एक कप अनार का जूस पीएं इसका दूसरा विकल्प यह है कि आप अनार के बीजों को पीश कर चून बना लें और रोजाना सूबह आधा चम्मच चून गर्म पानी में मिला कर पी लें आपको लाब होगा इसके साथ साथ अनार के लाब कैंसर का उपचार करने में भी बेहद ला वश काओं का नाशकर ट्यूमर के विकार पर पून विराम लगाता है अनार के फल का 7 प्रोश्टेट, फेपड़े एस्तन, एंवमि सकिन कैंसर में अत्यंत लाव दायक होते हैं इस फील्ड में किये गए अनेक शोधों ने अनार के एस्तन, एंवमि सकिन कैंसर पर साकारात् भाव की पुष्टी करी है अनार कैंसर से बचाव करने में भी अती शक्षम है कैंसर से बचाव करने के लिए या फिर उसका उपचार करने के लिए अनार को अपने दैनी का हार में शामिल करना चाहिए अनार के रस्त का फाइदा है मधुमेह को नियंत्रित करने के लिए जी हा शीलता को कम करता है और मधुमेह से होने वाली समस्याओं से भी बचाओ करता है पोशन अनुसंधान में प्रकाशित एक 2013 के अध्यान में पाया गया कि अनार के रस में अध्वीतिय एंटियोक्सिडेंट पालिफे नाल्स यानि कि तैनिन और एंथोस्यानिन्स होते हैं जो टा प्रजनन शमता को बढ़ावा देता है अनार जी हां अनार उन महिलाओं के लिए अत्यंत फायदे मंद होता है जो गर्भवती होने का प्रयास करती हैं यह गर्भाशे में रक्त प्रवाह को बढ़ा कर उसे सशक्त कर देता है और गर्भपात के खत्रे को खत्म कर देता है फ परन्तु यह अध्यान इस बात को भी उजागर करता है कि अनार के अधिक्तम सेवन से बचना चाहिए क्योंकि इसके स्वास्ते पर नाकारात्मक प्रभाव भी पढ़ सकते हैं जो कि हम आगवे आपको बताएंगे कि क्या क्या लोस होते हैं अत्यधिक मात्रा में अगर आप अ प्रिंटा एवन तनाव से भी मुक्ति कराने में सहयक है जो गर्वधारन करने में और समग्र स्वास्ते में सुदहार लाने में मदद करता है गर्वधारन की संभावना को बढ़ाने के लिए अनार के बीज और छाल यानि कि तना का चून बना ले और उन्हें बराबर मातरा में मिला लें इस मिश्रण को एक हवा बंद डिब्बे में रख दें और कुछ हपते के लिए रोजाना दिन में दो बार आधा चमच पाउडर गर्म पानी में मिला कर पी लें रोजाना दिन में एक बार एक गलास अनार के रस का सेवन भी आप कर सकते हैं इसके अलावा अब हम आपको बता रहे हैं कि अत्यधिक मातरा में अनार लेने से क्या नुकसान होता है या किन बिमारियों में अनार का सेवन नहीं करना चाहिए अनार में मौझूद एंजाइम लिवर में मौझूद कुछ एंजाइमों के कामकाज में बाधा कर सकते हैं यदि आप लिवर विकार को देख रहे हैं तो यह फल या फिर इसका रस लेने से आपको बचना चाहिए अनार से कैलोरी में इजाफा होता है यह वजन बढ़ाने का कारण भी बन सकता है इस फल की अत्यधिक खपत कई विकारों का कारण बन सकती है उनमें से कुछ मितली उल्टी पेट दर्द और दस्त यह सारे हो सकते हैं आपको लेकिन यह लक्षन आम तोर पर कुछी घंटों के बाद कम हो जाते हैं अनार की अत्यधिक खपत जट्रांत्र पत्थ में जलन भी पैदा कर सकती है इस फल की खपत के कई लक्षन हो सकते हैं जो एलर्जी का कारण बन सकते हैं उनमें से कुछ एक लक्षन हम आपको बता देते हैं कुछ भी निगलने में आपको दर्द होने लगेगा चकते हो जाएंगे चेहरे में सुजन आ जाएगी सांस लेने में कठिनाई होने लगेगी मुह में सुजन और दर्द होने लगेगा इसलिए आवश्यक है कि इसे आप सिमीत मातरा में खाए और कुछ आवश्यक बातों का ध्यान रखें जो कि हम आपको बता रहे हैं आप एक सब्ता तक अनार को कमरे के समाने तापमान पर श्टोर कर सकते हैं यदि आप उन्हें फ्रीज में रखना चाहते हैं तो उन्हें पलास्टिक में लपेट कर रखें अनार के ताजा बीज को तीन से चार दिनों के लिए फ्रीज में रखा जा सकता है अनार के बीज खाने के बाद यदि आपको खादे एलर्जी के लक्षन दिखें उसका सेवन करना तुरंत रोक दें और अपने चिकित सक से परामर्ष लें अनार के रख का सेवन रक्त संबंधित दवाईयों के साथ डॉक्टर की सलाह लेने के पाश्चात ही करना चाहिए किसी भी प्रकार का अनार पूरक चुनने से पहले हमेशा पहले डॉक्टर से परामर्ष अवस्य कर लें तो देखा दोस्तों आप सभी ने आज हम आप सभी के लिए अनार के फायदों से जुड़ी हुई जानकारियों के लेकर के उपस्तित हुए थे लेकिन इसके साथ साथ हम आपको इसके अधिक मातरा में सिवन से होने वाले नुक्सानों को भी बताया क्योंकि आप ये जानते रहेंगे तो ही फायदा इसका उठा सकते हैं आप तो ये थी आज के हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महतोपून जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों